तो Luo Feng के टीचर जिनका नाम हुआन बो था और उन्हें एक ऑटोमो रेस के बंदे ने मारा था जिनका नाम डेविल हैंड एम्परर था। तो क्या Luo Feng आगे चल के अपने टीचर के मौत का बदला लेगा या फिर नहीं? तो इसका जवाब है हाँ। अब यहाँ पे Luo Feng अकेले नहीं मारता बल्कि गुरु और चेले दोनों एक साथ मिलके उसको मारते हैं। अब पहले तो Luo Feng ने उसके क्लोन को मारा जिसमें कि उसके सोल का 40% हिस्सा मौजूद था। Luo Feng को उसको मारते ही उसके 40% सोल डिस्ट्रॉय हो गई और बाद में आगे चलकर हुआन बो अपने हाथों से अपने हत्यारे को मारते हैं।